नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। न्यूज़ अपडेट के साथ एक बार फिर उपस्थित हूँ। अगर आप ITI होल्डर है तो न्यूज़ आपके लिए है और Apprenticeship की भी है तो समझ लीजिए कि पर्टिकुलर आप ही से जुड़ी हुई है। हमेशा बोलता आया हूँ कि Apprenticeship ज़रूर कीजिए। आज Apprenticeship वालों के लिए एक ऑफिशियल कंफर्मेशन लेटर आ गया है, जहाँ Apprenticeship वालों को अप्रूवल दे दी गई है। हमेशा बोलता आया हूँ कि Apprenticeship कीजिए, Apprenticeship से आपको पैसा और प्रशिक्षण दोनों मिलते हैं। Apprenticeship की कई बाउंडेशन होती है, इसीलिए ये कहता आया हूँ कि समय रहते कर लिया करो, बाद में नहीं कर पाते हैं क्योंकि लास्ट मौका देते हैं कि वो कंटिन्यू जो आपके प्रीवियस तीन साल है बस उसी में आपका ITI पास आउट होना चाहिए। कई बार एज क्राइटेरिया जोड़ देते हैं कि 22 साल से 23 साल से ऊपर अगर हो तो ITI नहीं, Apprenticeship नहीं कर सकते। लेकिन अब एक ऑफिशियल कंफर्मेशन हो गया। हालांकि लेटर आने में थोड़ी देरी ज़रूर हो गई क्योंकि इस पूरे वर्ष में जितनी भी वैकेंसीज बच्चों के हाथ से गई है उनकी भरपाई नहीं हो सकती। ऑफिशियल लेटर है 21 फरवरी 2024 का, जो राजस्थान से जारी हुआ है। वैसे डीजीटी भारत सरकार दिल्ली से भी जारी हो चुका है, उसका भी मैं आपको लेटर दिखाऊंगा, दोनों जगह का है। खैर, ऑप्शन क्या है, अपॉर्चुनिटी क्या है, उसी पर बात करते हैं। तो एक पंथ दो काज वाली बात है, और ये दो काज तो पहले ही थी कि पैसा और प्रशिक्षण मिल रहे हैं, लेकिन अब दो काज की डेफिनेशन बदल गई। आपको Apprenticeship और अनुभव दोनों मिल रहे हैं। दरअसल सरकार ने एक ऑफिशियल लेटर, कंफर्मेशन लेटर जारी कर दिया है, जहां ITI Apprenticeship होल्डर जितने भी बच्चे हैं जो कि NAC से हो, नेशनल Apprenticeship सर्टिफिकेट, तो NAPS पोर्टल से आप जब लॉगिन करके Apprenticeship के लिए अप्लाई करते, एक साल कंप्लीट होने के बाद आपका सर्टिफिकेट भी आता है। तो वो आपका Apprenticeship, हालांकि कुछ बच्चों की दो साल की भी होगी, जो एक साल की ITI होती है उनकी Apprenticeship दो साल की होती है, और जिनकी ITI दो साल की होती है उनकी Apprenticeship एक साल की होती है, जैसे Electrician वालों की वन ईयर की होती है। बेनिफिट ये रहेगा कि अब वो आपका एक साल वाला Apprenticeship आपके लिए एक वर्ष के अनुभव के रूप में भी काउंट किया जाएगा, पूरी तरह से लीगल होगा, पूरी तरह से माना जाएगा। यानी डबल फ़ायदा ये हो गया कि अगर किसी वैकेंसी में Apprenticeship मांगी जाएगी तब भी आप एलिजिबल हैं, और अगर किसी वैकेंसी में एक्सपीरियंस मांगा जाएगा तब भी आप उस बेस पर भर सकते हैं। यानी जहां Apprenticeship और जहां आपको एक्सपीरियंस की ज़रूरत पड़ी, दोनों जगह काम आ जाएगा। अब कई बच्चों के सवाल आएंगे कि अगर एक्सपीरियंस और Apprenticeship दोनों एक साथ मांग ली तो तब भी यू आर एलिजिबल, क्योंकि सबसे वैलिड या यूं कहें कि कंजुजेक्शन के साथ जो सब चीज़ आप प्रोवाइड करवाएंगे वो आप ही करा सकते हैं। यानी वन ईयर का आपका एक्सपीरियंस अब Apprenticeship भी माना जाएगा। वास्तव में तो देखो Apprenticeship में क्या होता है, एक्सपीरियंस ही तो मिलता है।
अगर प्रॉपर तरीके से आपने कभी Apprenticeship वालों को देखा हो तो उनको फील्ड में काम ही तो लगाते हैं, जो सिस्टम जहाँ चल रहा होता है। अब जैसे कोई थर्मल पावर प्लांट से अगर Apprenticeship करेगा तो उसको साइट पे ही लगाया जाता है, जैसा कि एक ITI holder technician को साइट पे लगाया जाता है। तो सेम वही आपको फील्ड का काम, वही सारी चीज़ें, तो एक्सपीरियंस ही हो गया एक तरह से। वो सरकार के थ्रू है, वो कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू होते हैं, फ़र्क इतना ही है। आइए आपको इस लेटर की कुछ जानकारी दे देते हैं। राजस्थान सरकार का ये जो डी राजस्थान में जो ट्रेनिंग और Apprenticeship डिपार्टमेंट है, शिक्षुता एवं राज्य शिक्षुता सलाहकार प्राविधिक शिक्षा बनी पार्क जयपुर, 21 फरवरी का ये लेटर है। अगर हम शॉर्ट में पढ़ें तो सिंपल लिख दिया, ITI उत्तीर्ण डेजिग्नेटेड ट्रेड्स। डेजिग्नेटेड का मतलब होता है जो जो लिस्ट में नामित ट्रेड हो, जैसे मतलब इंजीनियरिंग नॉन इंजीनियरिंग के कुछ ट्रेड्स आते हैं इसमें। अपन अब इसमें आप ये वो फैशन ब्यूटी वाला और वो नहीं जोड़ सकते हैं ना, उनकी Apprenticeship नहीं होती। ITI तो बहुत सारी होती है। ITI की तो अगर आप लंबी सारी लिस्ट देखेंगे तो 300-400 ट्रेड में ITI होती है। डेजिग्नेटेड ट्रेड्स की प्रशिक्षण अवधि को कार्य अनुभव के रूप में मान्य किए जाने के क्रम में MSDE सरकार का लेटर जारी हुआ है 19 फरवरी 2024 को। कुल मिलाकर हमारे लिए पॉजिटिव खबर है। ITI वाले बच्चों के लिए मुझे लगता है बहुत समय बाद एक उनकी फेवर में खबर आई, इस्तेमाल करना चाहिए, फ़ायदा लेना चाहिए। क्या दिखा है इन्होंने, एक वर्ष या एक वर्ष से अधिक समय में जितनी भी डेजिग्नेटेड ट्रेड है, नेशनल Apprenticeship सर्टिफिकेट होल्डर को एक वर्ष का कार्य अनुभव के रूप में मान्यता देने के लिए सरकार प्रतिष्ठान सभी जगह मान्यता दे दी गई है। यानी जितने भी आ, आपके बोर्ड्स कोई विभाग है वहाँ पर, और मान्यता आदेश प्रसारित होने की दिनांक 19 फरवरी 2024 से लागू है। यानी 19 फरवरी 2024 के बाद कोई भी वैकेंसी आती है जहां एक वर्ष का अनुभव आपको मांगा जाए और आपके पास Apprenticeship है तो आप एलिजिबल है, फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, इसीलिए मैं तो बोलता भी आया हूँ कि Apprenticeship किया करो, क्योंकि बहुत ज़रूरत पड़ती है। आजकल तो हर वैकेंसी वाले आपसे Apprenticeship ही मांगते हैं। तो ठीक है, आगे कह रहे हैं कि इस जानकारी को आप अपने क्षेत्राधीन जितने भी हैं उन सब तक पहुंचा दीजिएगा, और जब भी रोजगार के लिए आवेदन करें तब आवश्यक कार्य अनुभव के लिए संदर्भित आदेश के अनुसार सदुपयोग करें। यानी ये जो आपको दिया गया है, एक काम कीजिएगा, ये मैं हमारे टेलीग्राम पर आपके लिए प्रोवाइड करवा दूंगा। इस लेटर की कॉपी को आप सेव रखें अपने पास, अगर आपने फाइल बना रखी है तो राजस्थान से है तब तो ये दो पेज कॉपी करवा के रखें और उस फाइल में लगा लें, क्योंकि ये बहुत काम आएगा, बहुत सारे मानेंगे नहीं ना। और अगर आप अदर स्टेट से हैं तो राजस्थान वाली पेज को तो छोड़ देना। और ये है नई दिल्ली भारत सरकार का 19 फरवरी 2024 का लेटर, ठीक है ना। ये रहा स्किल डेवलपमेंट और एंटरप्रेन्योरशिप Apprenticeship डिवीज़न जो है विभाग, वहाँ से ये ऑर्डर निकला है। तो कम से कम आपको इन दोनों की कॉपी अपने पास ज़रूर रखनी है। राजस्थान से है तो दोनों पेज की रखना, अदर स्टेट से अगर आप वीडियो देख रहे हैं बताइएगा ज़रूर वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, लाइक ज़रूर कीजिएगा प्लीज़। अपडेट इस तरह के लाते हैं, फिर उस पर डिस्कशन करके वीडियोस बनाना और बहुत सारा समय लगता है, लेकिन मेहनत आपके लिए कर रहे हैं तो आप अप्रिशिएट ज़रूर करें, लाइक करेंगे और बताना ज़रूर कि कहाँ से आप इस वीडियो को देख रहे हैं। पता भी लगे इतनी दूर देख कौन रहा है, बीच में छोड़कर चले जाते हैं कई सारे। तो सेव रख लीजिएगा, क्योंकि कई बार वैकेंसी करने वाले बोल देते हैं कि हमने एक्सपीरियंस मांगा है, ये तो Apprenticeship है, फिर उनको दिखाएंगे कि ये देखो सरकार ने हमें अप्रूवल दी है कि हम भी एक वर्ष का एक्सपीरियंस, वैसे तो काम ही किया है वहाँ पे भी, ठीक है। तो ये सरकार का है पूरा ऑर्डर और सेम वही चीज़ जो ऊपर लिखी गई थी वही इसमें लिखी है सेम, ठीक है ना। ये देखो ये रहा, Apprenticeship training of 1 year and above may be considered as work experience of 1 year in regard to those apprenticeship with ITI qualification under Schedule 1 Apprenticeship Rule 1992, ठीक है। यानी एक वर्ष या एक वर्ष से ज़्यादा Apprenticeship एक्ट 1992 के तहत किसी ने अगर किया हुआ है तो उसको भी हम क्या करेंगे, Apprenticeship सर्टिफिकेट को for employment under central state department या कोई भी पीएसयू पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग हो, केंद्र और राज्य दोनों का लिखा है इन्होंने, तो मुझे लगता है फुल फ्रेश अप्रूवल आपको मिल गई है। ये टेलीग्राम से आप डाउनलोड कर लीजिएगा, टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो हमारा टेलीग्राम ज्वाइन करें, इसको डाउनलोड करें, प्रिंट आउट निकाल कर रखें। और Apprenticeship नहीं की तो तैयार रहो, अपने आसपास के क्षेत्र में जहाँ भी होती है वहाँ से Apprenticeship किया करो। और अब तो वैसे ही देख लो, एक वर्ष का एक्सपीरियंस किसी के काम आएगा तो ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। ठीक, अभी के लिए बस इतना ही था, बहुत धन्यवाद।